हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Goldi Mummy channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी, इंपॉर्टेंट बातें आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। आज का वीडियो है उस टॉपिक में जो बच्चा Sitting नहीं है, जो बच्चा एक जगह पे बैठ नहीं सकता है। तो सारे पेरेंट्स का, ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स का यही मतलब वो आता है, कमेंट आता है, मेरा बच्चा बैठता नहीं है। तो बैठने के लिए हमें क्या करना है, अगर आपको किसी ने बोले Sitting एक्टिविटी करते रहिए तो आपका बच्चा का Sitting आ जाएगा, नहीं पेरेंट्स, अगर आपका बच्चा सच में सीवियर हाइपर है, मतलब जो बच्चा बहुत ज़्यादा हाइपर है, वो बच्चों के साथ आप Sitting एक्टिविटी करेंगे तो आपका बच्चा नहीं बैठेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमें Occupationl Therapy का काम करना है। ये नहीं है आप Sitting स्किल पे काम कराएंगे और आपका बच्चा धीरे धीरे बैठने लगेगा। बच्चे को बॉडी में बहुत हलचल मचता है, जिसके वजह से बच्चा खुद को कंट्रोल नहीं कर पाता, इसलिए बच्चा इधर उधर भागता रहता है। तो भागने के ऊपर अगर हम बैठा के काम करें तो बच्चा बैठ ही नहीं पाएगा, तो आप बैठाएंगे कैसे? फिर बच्चे को वही रोना धोना चिल्लाना पटकना वही वाली बातें शुरू हो जाएगा। तो जो पेरेंट्स का बच्चा बैठता नहीं है, जो परेशान है, तो वो मेरा बातें और मेरा वीडियो शुरू से लास्ट तक सुनिए, उनको पता लग जाएगा बच्चे को Sitting स्किल कैसे इम्प्रूवमेंट करे। तो फर्स्ट तो पेरेंट्स आपको Occupationl Therapy का एक्टिविटी बहुत अच्छा से कराना है, कम से कम मिनिमम चार घंटा Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी कराना है। अगर आपका बच्चा छोटा है, तीन साल का है, तब भी आपको तीन चार घंटा हाइपर एक्टिविटी करना है। तो काफ़ी पेरेंट्स ऐसे होता है Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी करके फिर बच्चे को छोड़ देता है, सोचता है तीन चार घंटा कर लिया तो चलो हम छोड़ देता है। कुछ पेरेंट्स ऐसे होता है एक घंटा Occupationl Therapy कर लिया फिर बच्चे को छोड़ दिया, फिर एक घंटा कर लिया बच्चे को छोड़ दिया। तो ऐसे हमारे बच्चे Sitting स्किल इम्प्रूवमेंट नहीं होता है। अगर हो सके तो बच्चे को कंटिन्यू तीन से चार घंटा Occupationl Therapy का काम एक साथ में कराना है। बच्चा रोएगा, पटकेगा, बहुत चिल्लाएगा, बहुत परेशान करेगा, ऐसे कि आपको खुद को पकड़ के भी मारेगा, तो लेकिन आपको फिर भी उसको साथ ज़बरदस्ती काम करना है। ये जो मैं ज़बरदस्ती की बात कहती हूँ ये मेरा पर्सनल नॉलेज है। मेरे थेरेपिस्ट भी कहता था बच्चों के साथ काम कराइए, बच्चे के साथ प्यार से काम कराइए, लेकिन अथर्वा प्यार से काम नहीं करता था। अथर्वा को समझदारी नहीं था, कोई काम करने के लिए राज़ी नहीं होता था। अथर्वा बहुत चिल्लाता था, सात महीना अथर्वा चिल्लाया मेरे साथ, उसके बाद धीरे धीरे उसको हैबिट हुआ मेरे साथ एक्टिविटी करने के लिए। लेकिन अथर्वा को रोना धोना चिल्लाना पटकना देख के मैं को भी उसको छोड़ा नहीं है, मैं ज़बरदस्ती उसको पकड़ पकड़ के Occupationl Therapy का जो हाइपर एक्टिविटी है, मेरा Rina atharba channel पे भी है, आप ऐसे सर्च मारेंगे Occupationl Therapy hyper activity, तो उस टाइप का जितना वीडियो है और Goldi Mummy channel पे भी है, वो सारे Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी आप करेंगे और उसके अलावा भी mid line activity, crossing activity जो होता है और जो वेस्टिबुलर एक्सरसाइज है ग्रोस मोटर स्किल की, वो भी ऑक्यूपेशन थेरेपी का हाइपर एक्टिविटी के अंदर ही आता है, क्योंकि ये सारे एक्टिविटी करके बच्चा थक जाता है। बच्चा थकने के साथ साथ आप भी थक जाएंगे। अगर आप थक के बच्चे को छोड़ देंगे, जो बहुत टाइम कर लिया, तीन चार घंटा कर लिया, अभी हम बच्चे को थोड़ी देर फ्री छोड़ देता है, तो उसके लिए आपका बच्चा फिर Sitting में आएगा नहीं। क्योंकि जब हाइपर एक्टिविटी करने के बाद आप बच्चे को छोड़ देंगे, फिर उसके अंदर फिर वही घूमने का एनर्जी आ जाएगा, क्योंकि हमारा बच्चा थोड़ी देर के लिए थकता है, ज़्यादा टाइम थका हुआ नहीं रहता है। थकता है लेकिन उनके अंदर वो कॉन्सेप्ट नहीं है मैं थक गया तो मैं बैठ जाऊँ, क्योंकि वो उसके बॉडी में ऐसे हलचल मचता है तो खुद को कंट्रोल करके बैठा ही नहीं सकता है। कुछ भी हो जाए हाइपर बच्चा बैठेगा नहीं। इसलिए ऑक्यूपेशन थेरेपी का हाइपर एक्टिविटी तीन घंटा चार घंटा करने के साथ साथ अगर आपका बच्चा छोटा है, तीन साल का है, अगर दबा के आप तीन से चार घंटा हाइपर एक्टिविटी कराएंगे, उसके बाद ही तुरंत बच्चे को थोड़ा खिला पिला के Sitting एक्टिविटी पे ले आएंगे, तो आपका बच्चे को धीरे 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 Sitting स्किल भी बढ़ाना है। ऑक्यूपेशन थेरेपी का तीन चार घंटा करने के बाद अगर एक टना लगातार कंटिन्यू पकड़ के आप बच्चे से Sitting स्किल का भी दो तीन घंटा शुरू करेंगे, शुरू में आप आधा घंटा से शुरू करिए, फिर धीरे धीरे टाइमिंग बढ़ाइए, दो तीन घंटा धीरे धीरे जब आपका बच्चे को Sitting स्किल का एक्टिविटी होगा ऑक्यूपेशन थेरेपी के बाद, तब तो आपका बच्चे को धीरे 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 Sitting स्किल इम्प्रूवमेंट होगा। ये Sitting स्किल इम्प्रूवमेंट होने में कम से कम चार से पाँच साल टाइम लग जाता है। ये नहीं है आप आज एक्टिविटी शुरू किया और आपका बच्चा दो तीन महीना के बाद उसको Sitting स्किल इम्प्रूवमेंट हो जाएगा और आपके साथ खुशी खुशी बैठ के काम करने लगेगा। ऐसे नहीं हुआ था मेरे साथ, इसलिए मैं अपना नॉलेज आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अगर चाहे तो आप लोग फॉलो कर सकते हो। अथर्वा सीवियर Autism था और वो बहुत ज़्यादा हाइपर था, कोई हिसाब किताब नहीं था, दुनिया इधर से उधर हो जाए, अथर्वा एक सौ तीन चार बुखार लेके भी भागता रहता था, अथर्वा एक सेकेंड के लिए नहीं बैठता था। लेकिन ऑक्यूपेशन थेरेपी जब मैंने स्टार्ट किया और ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट ने जब मुझे बताया अथर्वा को फ्री टाइम नहीं छोड़ना, उसको बिजी रखना है, तब मैंने ऑक्यूपेशन थेरेपी का तीन चार घंटा हाइपर एक्टिविटी ज़बरदस्ती पकड़ पकड़ के कराया। बहुत रोता था, पूरा पूरा दिन रोता था, फिर भी वो रोने के अंदर मैं काम करती थी। तो ऐसे करके उसके बाद जब हाइपर एक्टिविटी करके अथर्वा भी थक गया, मैं भी थक गया, तो तुरंत मैंने अथर्वा को नहीं छोड़ती थी। जब भी अगर अथर्वा को हाइपर एक्टिविटी होगी उसको लेके मैं Sitting में बैठती थी। Sitting एक्टिविटी में जैसे ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई हो गया, फाइन मोटर स्किल का, टेबल टॉप वाला जो आई कॉन्टैक्ट एक्टिविटी जो बैठने वाला, इस टाइप का पिक्चर आइडेंटिफाई कराना, रियल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई कराना, फिर जैसे सेंसरी प्रॉब्लम का जो एक्टिविटी है वो कराना, उस टाइप का Sitting एक्टिविटी मैं करती थी अथर्वा को लेके बैठ के।
एक घंटा से शुरू करके धीरे धीरे दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा कंटिन्यू ऐसे बैठा के मैं काम करती थी। तो ऐसे कंटिन्यू जब बच्चा बैठता है, बच्चे को ये नहीं है जो बच्चा मतलब Sitting आ गया। बच्चा क्या होता है, हाइपर एक्टिविटी के बाद जब बैठ के काम करता है, धीरे धीरे हमारा बच्चा ना वो भागने वाला जो कॉन्सेप्ट होता है बॉडी से हालचाल धीरे धीरे ख़त्म होता है हाइपर एक्टिविटी करने के बाद। और उसके बाद जब Sitting एक्टिविटी करता है तो धीरे धीरे वो भागने वाला जो कॉन्सेप्ट होता है वो धीरे धीरे बच्चा भूल जाता है। भूल जाने के साथ साथ वो अपना दुनिया से बाहर आ जाता है, हमारा दुनिया में आ जाता है हम बिजी रखने से। तो फिर धीरे धीरे ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व होता है। ये नहीं है एक दो दिन में आपका बच्चा Sitting पे आ जाएगा। काफ़ी पेरेंट्स ऐसे भी कमेंट करता है मुझे पर्सनली, जो उनको बताया जाता है जो हाइपर एक्टिविटी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई पेरेंट्स ऐसे बात सुन के बच्चे को हाइपर एक्टिविटी ना कराए, सिर्फ Sitting एक्टिविटी करा के बच्चे को Sitting स्किल इम्प्रूवमेंट करना चाहता है, तो पेरेंट्स मैं रिक्वेस्ट करूँगी आप लोग Occupationl Therapy का भी हाइपर एक्टिविटी कराइए, उसके बाद Sitting स्किल एक्टिविटी कराइए, तो आपका बच्चा एक टाइम में ऐसे दिन आएगा आठ दस घंटा खुद बैठ के काम भी करेगा, खुद भी बैठे रहेगा। अगर आप सिर्फ Sitting पे मतलब ध्यान लगाएंगे, Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी नहीं कराएंगे, तो बड़ा होके भी आपका बच्चा उतना अच्छा से, हम जैसे नॉर्मल लोग जैसे बैठे रहता है, इतना अच्छा से आपका बच्चा नहीं बैठेगा। अभी अथर्वा जब बैठता है, सोता है, खुद अपने आप ही बैठे रहता है, सोता रहता है, मतलब उसको अभी कोई हाइपर एक्टिविटी नहीं है। मेरा बच्चा भागता नहीं है, कूदता नहीं है, उसको बॉडी का जो हालचाल है, मैं इतना ज़्यादा टाइम उसको Occupationl Therapy छः साल कराया। छः साल मैंने पाँच साल थेरेपी सेंटर गया और छः साल मैंने घर पे प्रैक्टिस कराया। मैं कभी उसको फ्री टाइम नहीं छोड़ती थी और Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी करा करा के और Sitting एक्टिविटी करा करा के अभी अथर्वा को अगर हम कैमरा के सामने भी लाए और कैमरा के पीठ पीछे भी लाए, अथर्वा को भी इधर उधर भटकना, चलना, कूदना, मतलब उस टाइप का कुछ बिहेवियर शो ही नहीं करता है। तो पेरेंट्स ये क्यों हुआ, जो मेरा नॉलेज है, मैं Occupationl Therapy ज़्यादा फोकस किया और Sitting एक्टिविटी भी साथ में कराया, तो इसलिए अथर्वा इस लेवल पे आ गया। नहीं तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी मेरा बच्चा एक सेकेंड को भी बैठे। तो इसलिए पेरेंट्स किसी की बातों में ध्यान नहीं देना। मैं एक माँ हूँ, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, क्योंकि अथर्वा इतना सीवियर था और अथर्वा भी इतना अच्छा से बैठने लग गई। अगर आप लोग चाहते हो अथर्वा जैसे आपका बच्चे का Sitting आए, फोकस आए, आई कॉन्टैक्ट आए, अटेंशन आए, तो मेरे बात फॉलो कीजिए, मेरे चैनल फॉलो कीजिए। इधर उधर भटकने से काम नहीं चलेगा, काम करने से ही काम बनेगा। इसलिए आप लोग को जितना टाइम हो सके बस मेरा चैनल फॉलो करके वीडियो देखिए और एक्टिविटी कराइए, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी आपका बच्चे का Sitting भी अथर्वा से जैसे ही हो जाएगा। तो उसके लिए टाइम लगेगा। मैं छः साल काम करने के बाद अथर्वा की इस लेवल का Sitting आया तो आप लोग को भी करना पड़ेगा। ये नहीं है आप एक साल करके फिर बोलेंगे मैम मेरा बच्चा तो बैठता नहीं है। तो एक साल में हाइपर एक्टिविटी काम डाउन नहीं होता है। जो ज़्यादा हाइपर होता है, जो बच्चा थोड़ा बहुत हाइपर होता है, घर के अंदर घूम फिर लेता है, बैठाने से बैठ जाता है, तो उसकी बात अलग होता है। जो बच्चा सच में बहुत ज़्यादा हाइपर है उसके साथ Occupationl Therapy कम से कम मिनिमम पाँच साल करना है। जो हाइपर एक्टिविटी मैंने बताया वो पाँच साल मिनिमम करना है। अगर उससे भी ज़्यादा कराएंगे तो आपका बच्चे को और भी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा रिजल्ट मिलेगा। मुझे ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट ने बोला था Occupationl Therapy का हाइपर एक्टिविटी आप पाँच साल कराएंगे, मैंने छः साल कराया। तो छः साल कराने के बाद मेरा बच्चा एकदम प्रॉपर हो गया। अभी मैं वीडियो बना रही हूँ, मेरा बच्चा अपने आप ही सो रहा है, अपने आप ही वो चुपचाप बैठे रहता है, पढ़ाई करना कुछ भी हो, अभी उसको घर के अंदर भी फालतू की एक्स्ट्रा घूमता नहीं है। जैसे एक नॉर्मल बच्चा होता है बैठ सकता है, नॉर्मल बच्चा भी उतना अच्छा से नहीं बैठता है, मैं देखती हूँ जितना अच्छा से अथर्वा बैठ जाता है। तो ये काम करने से ही हुआ। तो जैसे जैसे मैंने बताया, जो जो एक्टिविटी मैंने बताया उस टाइप की एक्टिविटी आप लोग कराइए। मेरे चैनल पे हर प्रॉब्लम का वीडियो है, आप देखिए और काम कराइए, आपका बच्चा ज़रूर इम्प्रूवमेंट करेगा। एक माँ का वादा है आप सबसे, अगर काम कराएंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जैसे आप करेंगे ऐसे ही आपको मिलेगा, जैसे आप नहीं कराएंगे वैसे ही मिलेगा। अगर आप पानी में उतरोगे, अगर यहाँ तक पानी आपको आ जाए तो यहाँ तक ही गीला होगा ना। अगर घुटना वाला पानी में, घुटना तक पानी में आप उतरेंगे तो आपको घुटना तक ही गीला होगा ना। तो इसलिए जितना आप मेहनत करेंगे आपका बच्चा उतना अच्छा लेवल पे जाएगा। आपके ऊपर डिपेंड करेगा आपका बच्चा किस लेवल पे कितना अच्छा इम्प्रूवमेंट करेगा। जो पेरेंट्स जी जान लगा के बहुत मेहनत करता है, काफ़ी बच्चा बहुत अच्छा लेवल पे चला गया। जो पेरेंट्स थोड़ा मेहनत करता है बच्चे का भी थोड़ा इम्प्रूवमेंट होता है। तो काम करते रहिए। और मेरा दूसरा channel Reena atharba Vlog channel है, प्लीज़ आप सबसे दिल से रिक्वेस्ट करती हूँ अथर्वा को उस चैनल पे भी जाइए, अथर्वा को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब ये नहीं करना जो सिर्फ सब्सक्राइब करके रख देंगे, प्लीज़ आप लोग वीडियो भी देखिए। तो ऐसे ही सपोर्ट करेंगे तो अथर्वा शायद और भी अच्छा करेगा। तो आप लोग देखते रहिए, अथर्वा को सपोर्ट करते रहिए। Rina atharva channel पे सारे प्रॉब्लम की वीडियो है, देखिए, काम कराइए, तो आपका बच्चा बहुत अच्छा लेवल पे जाएगा। आज या तक नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me.